हम लोग ममता के लिए सही है, हक है। Modi बहुत चोरी करते हैं बच्चे लोगों को, मतलब फंसा के सब बड़े आदमी लोग को पैसे दे के बुलाते हैं।
यूपी में बेरोजगार रहेंगे तो यहाँ क्या रोजगार देंगे?
जनता दीदी के साथ है, कल भी थी, आज भी है और कल भी रहेगी।
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका Newz World India में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। बंगाल की इलेक्शन की कवरेज कर रहे हैं हम लोग और आज एक ग्राउंड में पहुंचे हैं जहां पर झूले लगे हुए हैं और शाम का वक्त है। यहां पर बहुत लोग मौजूद हैं। मेरा कैमरामैन आपको दिखाएगा भी, यहां पर बहुत लोग मौजूद हैं जिनसे बंगाल की राजनीति का हाल जानने की कोशिश करेंगे, उनसे पूछेंगे कि बंगाल में अब क्या कुछ होने वाला है, क्योंकि सियासत लगातार गर्माती जा रही है। लेकिन ऐसे में अब Mamta Banerjee को क्या उनका आगे भविष्य है या फिर BJP यहाँ पर अपना व्यवस्था कायम करने वाली है, ये तमाम सवाल हैं और तमाम जवाब जनता से ही लेंगे। लगातार आप तक अपडेट पहुंचा रहे हैं, हर दिन की अपडेट आप तक पहुंचाई जा रही है। अब ऐसे में बहुत से लोग यहाँ पर मौजूद है, उनसे बात करने की कोशिश करेंगे, लेकिन पहले महिला से बात करना बहुत जरूरी हो जाता है क्योंकि Mamta Banerjee बार बार ये कहती है कि महिलाओं के लिए बहुत कुछ किया गया है, तो क्या कुछ किया गया आपके हम मुंह से सुनना चाहते हैं।
महिलाओं के लिए बहुत कुछ किया गया। पहली बात तो बंगाल में महिलाएं बहुत सुरक्षित हैं, सबसे मेन बात ये है। यूपी में कहीं भी सुरक्षित नहीं है महिलाएं, और जो भी हुआ महिला के साथ कलकत्ता में कुछ भी नहीं हुआ है। इसीलिए महिला के लिए हम लोग तो यही चाहेंगे कि ममता ही दीदी सीएम बनाए, अब कोई भी नहीं है।
तो Modi सरकार तो ये कहती है कि हम आएंगे तो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाएंगे, तो एक बार भरोसा कीजिए ना।
कहाँ बची, कहाँ बची? जहाँ पे वो आएंगे वहाँ तो बची नहीं, तो ये कलकत्ता में क्या बचाएंगे?
बिल्कुल सही फरमाया, वाह वाह, ताली बजाइए। हाँ जी,
Modi सरकार नहीं चाहते आप?
कभी भी नहीं चाहते। इसलिए वेस्ट बंगाल के लोग के अंदर कोई भेदभाव, कोई हिंदू मुस्लिम यहाँ पे कुछ भी नहीं है। हम यहाँ पे एक साथ रहते हैं। दिवाली, ईद, होली, त्यौहार, सारे त्यौहार, दुर्गा पूजा हम सब एक साथ मिलकर मनाते हैं। और दीदी का जो भी काम है वो सारे लोगों के लिए है, यहाँ के बंगाल के लोगों के लिए है, किसी एक इसके लिए नहीं है कि भाई ये काम हिंदू के लिए या मुस्लिम के लिए इस तरह का ऐसा या कुछ भी नहीं है। वेस्ट बंगाल सबके लिए है।
ठीक है मैम, Modi सरकार ये कह रही है कि हम बंगाल में आएंगे तो यहाँ पर रोजगार दिया जाएगा, बहुत कुछ किया जाएगा, बच्चों के लिए भी, लेडीजों के लिए भी। इस बारे में क्या सोच है आपकी?
यूपी में बेरोजगार रहेंगे तो यहाँ क्या रोजगार देंगे? जहाँ के वो आएंगे वहाँ बेरोजगार लोग हैं, तो बंगाल में क्या? बंगाल में दीदी बहुत अच्छी है, वो बंगाल में जो कर रही बहुत अच्छा कर रही है, आगे उन्हीं से उम्मीद है, Modi से कोई उम्मीद।
मुस्लिम समाज के लोग इतने खफा क्यों रहते हैं Modi जी से?
मुस्लिम समाज के नहीं, यहाँ का हिंदू समाज भी खफा है, क्योंकि जो कर रहा है उसको सभी को तकलीफ हो रही है, उन लोग को नहीं तकलीफ होती मगर जनता को तकलीफ होती है।
क्यों?
बिल्कुल सही।
ममता दीदी के राज में आप खुश हैं?
हाँ, बहुत खुश है। ममता दीदी हम लोग को बहुत सपोर्ट करती है, अच्छा है। और हम लोग का तो, हम लोग बिहार के रहने वाले हैं। हम लोग यहाँ माने कि 2 साल हुआ है आया हुआ, तो अब यहाँ पे रहते तो अभी हम लोग को उतना कुछ पता नहीं है, लेकिन अब धीरे धीरे रहेंगे तो सब पता हो ही जाएगा। लेकिन वोट ममता ही दीदी को देंगे। बहुत अच्छा करती है सबको, माने कि महिला सबको देखती है और जेंट्स लोगों को देखती है, सब कुछ देखती है।
एक महिला का दर्द महिला ही जानेगी,
महिला ही जानेगी।
तो ये हमेशा हमने देखा, हम बंगाल में आए तो ये देखने को बहुत मिला कि बंगाल को बंगाल की ही बेटी चाहिए। परिवर्तन करके देखिए ना एक बार।
ऐसा है कि बंगाल की बेटी ने वो काम कर दिखाया है जो उसके अलावा दूसरा कोई अच्छा लगता ही नहीं है, दिखता ही नहीं है। इसलिए नहीं दिखता कि वो उसके, इसके लिए नहीं कि वो बंगाल की है। बंगाल के अलावा उन्होंने सारे प्रांत के लोगों के लिए किया है। बंगाल में आपको एक मिनी India दिखता है। यहाँ गुजराती, यहाँ मारवाड़ी, यहाँ बिहारी, यहाँ उत्तर प्रदेश के लोग, यहाँ राजस्थानी, यहाँ बंगाली, यहाँ सारे देश, सारे प्रोविंस के लोग रहते हैं यहाँ पे। और जिस तरह से दीदी है हमारी, उस तरह से हमारे जो यहाँ MLA हैं फिरहाद हकीम बॉबी साहब, और ये जो हमारे लोकल काउंसलर है शम्स इकबाल साहब, ये भी एकदम इनके यहाँ पे हम लोगों के अंदर कोई भेदभाव नहीं है कि अगर फरहाद हकीम मुस्लिम है, शम्स इकबाल मुस्लिम है, तो वो किसी हिंदू के साथ भेदभाव करेंगे, ऐसा कुछ भी नहीं। उनके वार्ड में उनके काम को आप देखेंगे, उनकी कॉन्स्टिट्यूंसी में उनके काम को देखेंगे, तो वो सारे लोग यहाँ पर कोई भेदभाव का काम नहीं। इसलिए Modi जी को हम लोग सिरे से नकारते हैं, BJP को हम लोग सिरे से नकारते हैं। यहाँ पे BJP के लिए कोई जगह नहीं है सिवाय Mamta Banerjee के, सिवाय बॉबी हकीम के, सिवाय शम्स इकबाल के।
अगर आप ऐसा कह रहे हैं कि ममता राज में आप इतना खुश हैं, तो ममता राज में जो मंत्री संतरी हैं वो ममता दीदी को छोड़ के चले गए हैं, क्या वजह रही? कोई तो वजह होगी।
देखिए, वजह यही है कि लोभ, उनको एक लोभ है, वो किसी न किसी तरह से अपने आप को से यहाँ पे उनकी चलती नहीं है, ठीक है ना, उनकी चलती नहीं है। वो चाहते हैं जिस तरह से करना, वो उनकी चलती नहीं है, दीदी करने नहीं देती है उनको, तो इसलिए वो उनका इधर से उधर जाना है। अवाम नहीं जा रहे, पब्लिक नहीं जा रही है, जनता नहीं जा रही है। जा रहे हैं कौन? जो लोभी लोग हैं, जिन स्वार्थी लोग हैं, वो लोग जा रहे हैं, जनता नहीं जा रही है। जनता दीदी के साथ है, कल भी थी, आज भी है और कल भी रहेगी।
चलिए, जिस तरीके से आपने देखा कि जनता दीदी के साथ है, जनता दीदी को नहीं छोड़ना चाहती। और भी लोग हैं, उनसे बात करने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर नौजवान युवक भी हैं जो अपना भविष्य संवारने वाले हैं। ममता दीदी बार बार ये कह रही हैं कि आप लोगों के लिए काम किया जा रहा है, लेकिन Modi सरकार बहुत अच्छा ऑफर दे रही है आपको कि आपके भविष्य के लिए स्कूल बनाए जा रहे हैं, कॉलेज बनाए जा रहे हैं, क्या कुछ सोचते हैं?
मतलब स्कूल हम लोग को पैसे दिए 10,000, सब 10 क्लास 9 क्लास को सब भाई लोग को दिए हैं। मतलब यही बात है, सब ममता ही सही है। मतलब हम लोग के लिए, हम लोग ममता के लिए सही है। क्या है, Modi बहुत चोरी करते हैं बच्चे लोगों को, मतलब फंसा के सब बड़े आदमी लोग को पैसे दे के बुलाते हैं। हम लोग स्कूल आदर्श स्कूल हिंदी है, हिंदी मीडियम, चौबत्ती मोड़ के बाद सोलाना मस्जिद के पास रहते हैं हम लोग है। अभी यहाँ मटे मुझे रहते हैं इसके लिए। तो हम लोग 9 क्लास है, इसमें 10,000 दिया जाए, बड़े लोग को 2 मतलब 20,000 30,000 दिए मांगे। हम लोग ऑनलाइन पढ़ाई करते हैं।
तो ममता दीदी के राज में आप खुश हैं?
खुश, बहुत खुश है।
परिवर्तन नहीं चाहते, Modi सरकार नहीं चाहते क्या?
नहीं चाहते, बहुत झूठ बोलते हैं, इसके लिए बच्चे लोग को झूठ बोल के बुलाते हैं। ये लोग खाली Modi लोग सब आदमी लोग पैसे लेके बुला के खरीद के रहते हैं।
तो आपने जिस तरीके से देखा कि छोटे छोटे बच्चे से लेकर बड़े बड़े लोग भी ये बात कह रहे हैं कि ममता राज में हम बहुत खुश हैं, ममता दीदी ही हमको चाहिए, उसके अलावा हमको कोई नहीं चाहिए। तो अपने आप में ये एक बड़ा अंदेशा हो जाता है कि आने वाले समय में चुनाव है और जब उसका रिजल्ट आएगा तो क्या कुछ रिजल्ट होना है, ये लोग यहाँ पर अंदेशा दे रहे हैं। लेकिन ये वक्त बताएगा कि आने वाले समय में क्या कुछ होना है। फिलहाल के लिए तो सिर्फ इतना ही, लेकिन लगातार ये कवरेज हमारी जारी है। आने वाले समय में हर दिन की अपडेट लगातार आपको देते रहेंगे।